संसद में शीतकालीन सत्र चल रहा है। आपको बता दें कि उसी में बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने Same Sex Marriage के ऊपर बयान दिया, जिसके बाद लोग हिल गए हैं। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि Same Sex Marriage जो होता है वो भारतीय संस्कृति के खिलाफ है, तो इसे इसका जो कानून है वो भारत में नहीं पारित होना चाहिए। आपको बता दें अभी तक लगभग 30 देशों में इस कानून को पारित किया गया और पिछले हफ्ते अमेरिका में भी इस बिल को पास कराने के लिए संसद में ये बिल पेश हुआ है और उसके बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि वहाँ पर भी जो Same Sex Marriage है उस वो बिल पास हो जाएगा। लेकिन भारत में अ, सुशील मोदी का कहना है कि वो हमारे संस्कृति और सभ्यता के खिलाफ है और ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो शादियाँ होती है वो एक लड़का और एक लड़की के बीच में होती है, एक स्त्री और एक पुरुष के बीच में होती है। यहाँ पर एक पुरुष पुरुष के बीच में शादी नहीं होती है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर ऐसी शादियाँ यहाँ पर होंगी तो यहाँ पर जो डोमेस्टिक वायलेंस होते हैं उनका क्या होगा, उनके बच्चे कैसे होंगे। ये तमाम बातें उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि मैंने इसके बारे में यह तर्क दिया है कि इसमें भारतीय परंपरा, यहाँ की रीति रिवाज, यहाँ की संस्कृति प्रभावित होगी। विवाह का मतलब स्त्री और पुरुष का होता है। एक पुरुष और एक स्त्री की शादी होती है। विवाह दो पुरुषों के बीच में नहीं होता। हर धर्म में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक स्त्री और एक पुरुष का ही विवाह होता है। किसी भी धर्म में सेक्स सेम मैरिज का कोई प्रावधान नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि 30 देशों ने इसे मान्यता दे दी। अमेरिका में पिछले सप्ताह ये बिल पास हुआ है इसे मान्यता देने का। एशियाई देश में केवल ताइवान ने इसे मान्यता दी है। भारत में इस तरीके का कोई कानून नहीं बनना चाहिए। सरकार यदि इसका विरोध कर रही है तो में भी सरकार को इसका विरोध करना चाहिए। Same Sex Marriage को कोई मान्यता नहीं देना चाहिए। यदि इस तरह का विवाह होगा तो परिवार का क्या होगा, बच्चों का क्या होगा, ऐसे मामलों में डोमेस्टिक वायलेंस का क्या होगा। यदि कोई पुरुष स्त्री पर वायलेंस करता है तो उसके लिए क्या प्रावधान होगा। कोई ऐसे में जब पुरुष पुरुष से विवाह कर ले तो उसका क्या होगा।
माध्यम से सदन का ध्यान इसी रूप में आकृष्ट करना चाहता हूं कि भारत के अंदर Same Sex Marriage is neither recognized nor accepted in any uncodified personal laws like Muslim personal law or any codified statutory laws. Same sex marriage would cause complete havoc with the delicate balance of personal laws in the country. परिवार, बच्चे और बच्चों का पालन पोषण भी इससे जुड़ा हुआ है।
ये क्या हो गया?
इतना ही नहीं तो adoption, domestic violence, divorce, wife right to stay in marital home, इन सारे चीजों का जो संबंध है वो विवाह संस्था के साथ जुड़ा हुआ है। और साथ ही साथ उपसभापति महोदय, और इसलिए मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहूंगा कि दो जज बैठकर इस प्रकार के सामाजिक मुद्दों पर निर्णय नहीं ले सकते हैं। संसद में इस पर debate होनी चाहिए, समाज में इस पर debate होनी चाहिए। कुछ लेफ्ट लिबरल डेमोक्रेटिक लोग और जो एक्टिविस्ट लोग हैं वो भारत को पश्चिम का अनुसरण करते हुए इस प्रकार के कानून को लागू कराना चाहते हैं। और इसलिए मैं Same Sex Marriage को वैधानिक मान्यता दिए जाने का विरोध करता हूं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आग्रह करता हूं कि मजबूती के साथ Same Sex Marriage के विरोध में न्यायालय में अपनी बात रखें। और मैं जुडिशरी से भी आग्रह करता हूं कोई कोई ऐसा निर्णय न दें जो इस देश के कल्चरल इथोस, यहाँ के।
बातें सुशील मोदी ने कही हैं और आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्या आपको लगता है कि यहाँ पर भी कानून बिल पास होना चाहिए जिसमें सेम सेक्स, अ, सेम सेक्स वाले पर्सन जो है वो, अ, शादी कर सके या फिर नहीं? आपको भी ऐसा लगता है कि क्या यह हमारे संस्कृति और सभ्यता के खिलाफ है? और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए magahi awazz पर।